सबसे पहले आप यह वाली क्लिप देखो अगर आप उन पांचों पॉइंट को मतलब की फोलो करोगे ना तो भाई आपका क्लोज रेंज के लिए इतना ज्यादा कॉन्फीडेंस आ जाएगा आपकी क्रोशिर के बिल्कुल सामने आएगा तो इसको हैट्षोट लगने लगने वाले है łए लेकिन आपको इन अपको बसेंट लेकर, एस सामने वाली चीज को नहीं करने है अगर आपको आपको रिस्क लेकर इस वाई चीजको नहीं करने है वssäपके नेட्वी आपको इसे वीडियो में काफी को सीखने को मिलेगा, वीडियो बहुत टाइम बाद आ रहा है, अगर आप लोग मेरी वाद पहली बार सुन रहे होते हैं, लाइक और सस्क्राइब कर देना, हम 100 के सस्क्राइबर्स के बहुत ही ज्यादा करीब है, ठीक है, तो फटा-फट से बता दो तुम आज मैं रिवील करूँगा, और हो सकेगा, तो भाई, मैं अगली वीडियो में हैंड के साथ उसको समझाने की कोशिस भी करूँगा, ठीक है, बट आज केवल मातर मैं उसको रिवील करूँगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको थोड़ा बेसिक तीन पॉइंट के बारे में अगर आपको कोई भी मतलब एक इलिगल चीज दी जिजी जाए, जिसका यूज करके आप अपनी स्किल का यूज नहीं कर रहे हो, आप एक इलिगल चीज यूज करके, मतलब अपने 15-20 किल कर रहे हो, आठ की केड़ी कर लिया है, बट उसका कोई फाइदा नहीं है, क्योंकि जैसे अपडेट जाएगा ना, या फिर आप टुर्णामेंट्स वगरा खेलोगे, मतलब कुछ भी खेलोगे, मतलब कॉम्पेटे चीज़ों का सारा ले रहे हैं, बट जैसे ही हमें कोई टुर्णामेंट वगरा खेलना होता है, तो उसमें यह सब चीज़े नहीं होते हैं, आपको नोर्मल मैच दिया जाता है, जिसमें आपका गेम सेंस काम करता है, आपकी स्किल्स काम करती है, बट आपने तो वो खोद य मोड्स खेलके, तो मैं बोलूगा, जादा उनको नहीं खेलना है, वरना आपकी close range टटी हो जाएगी, बट आप लोग बहुत सारे बंदे सोच रहे होंगे, आप मतलब ही ID कहां से लिया, ठीक है, वो सब बाद की बात है, लेकिन सबसे पहले twist आता है, कि तीसरा पॉइंट basic म ये कौन सा है, उसके बाद advance पे चलते है, जो basic में तीसरा point है, वो ये है, कि आपको कभी भी एनक game को खेलना छोड़ना नहीं है, आपको everyday एक घंटा तो game में देना ही है, बहुत सारे बंदे करते क्या, दो से तीन दिन में एक बार खेलेंगे, और फिर एक दिन छोड़ दें अगर मैं ही नहीं खेल सकता, तो मैं बंदो को गंटा से घंटा से घंटा से घंगा, तो इस point के लिए वीडियो को लाइक भी करते हैं, यहां तक देख रहो तो सब्सक्राइब भी करते हैं, अब advance पे चलते है, advance पे ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, दो से तीन पॉइंट है आपको हमेशा straight fight लेना, आपको कभी भी बंदे के अंदर नहीं घुचन है, आप जितन आप बंदे के अंदर घुचते जाओगे ना, वैसे ही आपका aim चोक हो जाएगा, एन आप easy वहाँ पे takdown हो जाओगे, आपको fight कैसे लेना, आप example देख सकते हो, अगर आप लोग straight fight लोगे ना, तो बंदे को head लगने के chance जादा रहेंगे, आपके चोक करने के chance बहुत ही कम रहेंगे, एन सामने वाला बंदा पैनिक होता अगर आप लोग स्ट्रेट फाइट लोगे, ठीक है, क्योंकि सामने वाले बंदे के उपर pressure डालो, कि वो आपके उ पर rush करो, ठीक है, अगर आप लोग ऐसा करोगे, तो सामने वाला बंदा पैनिक हो के वैसे ही मर जाएगा, ठीक है, अभी दूसरे point पे चलते है, उसके बाद जो तीसरा point है, अपना advance का, वो last point रहेगा, पर उसके बाद bonus tip भी मिलेगा, तो वीडियो को skip नहीं करना, और यहा मैं इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है, अगर आपने किसी बंदे को damage किया देना, आप सीधा rush करने की कोशिज करोगे, तो अगर आपने pixel peak देके सामने वाला बंदे को मारा, जो सामने वाला बंदा आपको दिखता है, बट सामने वाला बंदे को आप नहीं दिखता है, क्रोश मतलब बंदे का confidence down करने के लिए आप उसको थोड़ा थोड़ा damage देना होता है, पहले 20% health कम कर दिया, फिर से pixel peak दिया, फिर से उसका health कम कर दिया, तो इन चीजों से सामने वाले बंदे का confidence down हो जाता, ठीक है, confidence से मुझे याद आया कि अगर आपका confidence नहीं है, तो आप close range में क बात कर लेते हैं, आईडी के बारे में बताता हूं, देखो भाई, जो final end point वो है, कि भाई, देखो, जितने भी compi players, lean events वाले खेलते हैं, tournaments वाले खेलते हैं, मैंने बहुत सारी लोगों को देखा है, वो करते हैं कुछ ने अपने combo controls बना लेते हैं, मतलब वो four finger खेल रहे हैं बढ़ों को खेल रहे हैं, five finger खेल रहे हैं, close range में थम खेलते हैं, और कुछ बंदे जो थम भी खेलते हैं, तो थम में होता कुछ नहीं, जीगल and जो aim होता न, वो एक perfection आ जाता एक चीज़ का, कि भी हाँ, perfect aim रहेगा, अगर थम खेल रहे हो तो ठीक है, तो मैं बोलूँगा अगर आप लोग भी अपने combo controls बनवाना चाहते हो, तो मैं इसके उपर एक handcam video बना दूगा, खुद से आप लोग इस वाली video को देखके बना सकते हो, तो आप लोग बता देना, अगर आपको ज़रूरत है मेरे को combo controls बनाने हैं, तो comment कर देना, जितने जादा comments आएंगे, उस सब कुछ आप लोगों की वज़य से हुआ है, मैं यहां तक पहुंचा हूँ, सुरुआत में भाई, कुटा भी नहीं पूसता था मेरे को, अभी के टाइम पर देखोगे न, तो बिना पैसे दिये, बंदे ID दे देते हैं, खेलो भाई, तुम मोज गाटो, नेम चेंज करना, नेम चेंज करो, तो मैं बोलूगा भाई, लाइफ में कुछ अचीव करो, जब अचीव करोगे, तो तुम लोगों के पास सब कुछ आजाएगा, पैसा आजाएगा, मतलब फेम आजाएगा, ये चीज़े आजाएगी न, तो पूरी फैमिली, पूरा भाई, सही बोल रहा तो मैं बोल रहा हूँ भाई, कुछ अचीव करो, लाइफ में, गेम खेलने से कुछ नहीं होगा, और भाई, मैं लास्ट में मोटिवेट कर रहा हूँ, तो ये मतलब नहीं है कि गेम मत खेलो, गेम से भी कुछ कर सकते हो भाई, गेमर बनो, यूटूबर बनो, कॉम्पी पल लो में तब तके बाई बाई